तेज़ गर्मी की वजह से गुलाब झुलस रहे हैं, ग्रोथ नहीं हो पा रही है और अगर ग्रोथ हो भी रही है तो वो बर्न हो जा रही है। तो उस ग्रोथ को बर्न होने से कैसे बचाना है, अपने plant को गर्मी से किस तरीके से प्रोटेक्ट करना है और जो न्यू ग्रोथ हो रही है उसे बूस्ट किस तरीके से करना है, ये सभी चीज़ों के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। साथ ही अपडेट भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? Love for Gardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। पुरानी वीडियो जो मैंने अभी लगभग 10 दिन पहले आप लोगों के साथ शेयर की थी, तो उसमें मैंने शेयर किया था कि मैंने अपने plant की पुरानी लीव हटा दी थी और जो केयर मैंने आपको बताई थी, अगर आपने उसे फॉलो किया होगा तो इस समय आपके plant पे भी न्यू ग्रोथ आ रही होगी। लेकिन अभी देर नहीं हुई है, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आई बटन पे मैं लिंक लगा दूंगी, नहीं तो फिर आप सर्च करके भी देख सकते हैं और या फिर मैं वीडियो के एंड में लगा दूंगी उस वीडियो को, तो आप ज़रूर देखिएगा। इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना होगा। वीडियो जब ख़त्म हो जाएगी तो एंड स्क्रीन जो पड़ती है वहाँ पे आपको वो वीडियो मिल जाएगा। तो वो सारी केयर करने के बाद अब आप देख सकते हैं plant में मल्टीपल ब्रांचेस भी आ रहे हैं, कलियां भी आ रही हैं। plant आपको कहीं से भी झुलसा हुआ या आपको कहीं से मुरझाया हुआ नहीं दिखेगा। तो उन केयर टिप्स के बाद अब मैं आपको बताऊंगी कि हमें नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, क्योंकि उसके बाद अब जो हम खाद देंगे उससे जो हमारी ये छोटी-छोटी सी ग्रोथ हो रही है या फिर ये जो कलियां आ रही हैं, इनको और ज़्यादा बूस्ट मिलेगा, एनर्जी इनकी बढ़ेगी तो और तेज़ी से ये ग्रो करेंगी। आप देखिए ये वाला जो plant था मेरा, इसमें तो बिल्कुल भी ग्रोथ नहीं हो रही थी, सिर्फ दो डंडियां निकली हुई थी और मुझे लग रहा था कि शायद ये सरवाइव नहीं कर पाएगा, पर आप देखिए इस समय ग्रोथ ही ग्रोथ इस plant में आपको दिख रही होगी। मतलब, अ, उम्मीद ही नहीं थी मुझे इस plant से कि इसमें जरा सी भी ग्रोथ आएगी, पर इतनी अच्छी ग्रोथ देख के मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी हो रही है। सेम प्रोसेस जो मैंने सारे अपने rose के plant में किया था वही मैंने इस पे भी किया है और देखिए उसमें तो छोटी सी कली भी आ रही है और जो न्यू ग्रोथ हो रही है उनके साइड साइड में अब ये जो पुरानी लीव्स हैं देखिए ये बर्न होनी शुरू हो गई हैं, तो उन्हें अब हमें रिमूव कर देना होगा। ये मेरा एक और plant है, इसमें रेड कलर के फूल आते हैं और इस पे भी आप देख सकते हैं छोटी-छोटी सी मल्टीपल ब्रांचेस आ रही हैं और इसमें तो बेजल शूट भी आ रही हैं। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए, ये देखिए नीचे की तरफ से आपको दिख रही होंगी तीन बेजल शूट यहाँ से निकल रही हैं और इन तीनों ही बेजल शूट का मतलब समझते हैं आप, बेजल शूट होती है ना तो वो काफ़ी हेल्दी निकलती है और उस पर फिर मल्टीपल ब्रांचेस आते हैं जैसे जैसे करके, तो plant हमारा और ज़्यादा बुशी हो जाता है। इसीलिए rose के plant पे बेजल शूट आना बहुत ही अच्छी बात मानी जाती है।
तो ये न्यू ग्रोथ निकल रही है, ये ना जले, इसके लिए आपको ध्यान रखना होगा कि रोज़ के plant को सिर्फ चार घंटे की सनलाइट देंगे हम, वो भी मॉर्निंग वाली, जैसे बारह बजे से पहले पहले की, जो दोपहर की बारह बजे के पहले की धूप होती है हमें सिर्फ वही देनी है, या फिर जो चार बजे के बाद की धूप आती है, पाँच साढ़े पाँच बजे तक जो रहती है धूप, वो भी आप दे सकते हैं। लेकिन चार बजे तक, जैसे बारह से और चार वाली जो प्रचंड गर्मी वाली धूप होती है ना, वो आपको बिल्कुल भी plant को नहीं देनी है, नहीं तो ये जितनी भी न्यू ग्रोथ आप देख रहे हैं ये सब बर्न हो जाएगी, क्योंकि बहुत गर्मी rose के plant को पसंद नहीं होती है। इसलिए इस समय जो मेन प्रोटेक्शन है वो है तेज धूप से अपने rose के plant को बचाना। अब जब न्यू ग्रोथ आ गई है तो ये जो पुरानी लीव्स है ना, मैं इनको रिमूव कर दे रही हूँ। ये देखिए साइड साइड में आप देख रहे होंगे। पता है क्या होता है, अगर आप इन्हें रिमूव नहीं करेंगे ना तो इनमें स्पाइडर माइट्स बहुत तेजी से लगते हैं। तो इस वजह से ना ये जैसे जैसे लीव्स पुरानी होती रहती हैं आपको इन्हें हटाते रहना चाहिए। और इस समय छोटी छोटी लीव्स आ रही हैं तो जो खाद हम देंगे उससे इनकी ग्रोथ और तेज हो जाएगी। तो अब हमें इन पुरानी लीव्स की ज़रूरत नहीं है। मोस्टली लीव्स जो होती हैं वो खाना बनाने का काम करती हैं, तो जितनी plant में लीव्स होती है उतनी तेज़ी से plant खाना बनाता है। लेकिन अब जब plant में काफ़ी अच्छी ग्रोथ आ गई है तो अब इन पुरानी लीव्स को हटाने में ही भलाई है, नहीं तो क्या होगा, फिर वही है जो स्पाइडर माइट्स होते हैं वो आएंगे और जाल बना के ये जो हमारी छोटी छोटी सी न्यू ग्रोथ है उन्हें जला देंगे। हाँ, आप इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करना मत भूलिएगा, क्योंकि जब छोटी ग्रोथ आती है ना plant में तो ये इंसेक्ट को भी बहुत तेजी से अट्रैक्ट करती है। तो शाम के टाइम पे छः बजे के आसपास आप एक अच्छा इंसेक्टिसाइड या फिर अगर नीम ऑयल आपके पास है तो आप नीम ऑयल का स्प्रे करिए। और अगर आपके पास नीम ऑयल भी नहीं है तो आपके घर में शैम्पू का पाउच है, आप शैम्पू का पाउच लीजिए, उसमें आप थोड़ा सा जैसे सरसों का तेल होता है वो डाल दीजिए और बहुत थोड़ा सा उसमें बेकिंग सोडा डाल दीजिए और उसको शेक करके स्प्रे कर दीजिए ना, तो उससे भी इंसेक्ट खत्म हो जाते हैं। अब खाद कौन सी देनी है जिससे ये जो न्यू ग्रोथ आ रही है plant में ये तेजी से ग्रो करे और मानसून का मौसम आते आते ग्रोथ हमारे plant की काफ़ी अच्छी हो जाए। तो यहाँ पे मैंने अपनी मिट्टी की गुड़ाई कर ली है पहले। तो plant की जो rose के plant होते हैं उनकी जो गुड़ाई होती है ना वो उन्हें बहुत पसंद होती है। तो अगर आपके पास टाइम है तो आप 10 दिन में एक बार गुड़ाई कर दें, नहीं तो 15 दिन में तो कर ही दीजिए, क्योंकि महीने में दो बार गुड़ाई अगर आप कर देते हैं rose के plant की तो ये उनके लिए काफ़ी अच्छा होता है। और गुड़ाई करके जो ऊपरी मिट्टी होती है ना उसको थोड़ा सा बारीक कर दिया करिए। आप देखिए मिट्टी कितनी भुरभुरी है, लाइट वेट है। गुड़ाई करने के बाद आपको कहीं बहुत बड़े बड़े पत्थर नहीं दिखेंगे। तो मतलब ये सारा जो मिट्टी होता है ना, इसका जो रेशियो होता है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है किसी भी plant की ग्रोथ के लिए कि आप उसको कैसी सॉइल दे रहे हैं। तो इससे रिलेटेड काफ़ी वीडियोस मैंने बनाई हैं, अगर आपने नहीं देखी हैं तो जल्द ही मैं फिर एक वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगी कि rose के plant को कैसी मिट्टी देनी चाहिए।
अब चलिए खाद के बारे में बात कर लेते हैं। तो पहले मैंने जो गुड़ाई की थी उसका सर्कल कर लिया है और सर्कल करने के बाद अब इस सर्कल में मैं इन जो हमारे केले के छिलके हैं, सूखे केले के छिलके, उनके टुकड़े डाल दूँगी। तो देखिए बरसात में तो हम ड्राई खाद नहीं देंगे इस तरीके से कोई भी, मतलब ड्राई खाद मतलब जो हमारे किचन वेस्ट की खाद होती है। लेकिन अभी फ़िलहाल मानसून नहीं है और मानसून आने में अभी कम से कम पंद्रह से बीस दिन है, तो मैं इस खाद को डाल दे रही हूँ केले के सूखे छिलके। लेकिन जैसे ही बरसात का मौसम आएगा फिर आप इस तरीके की घरेलू खाद अपने plant में ना दें, खासकर rose plant में तो बिल्कुल भी ना दें। जैसे rose plant है, अडेनियम का plant है, जरबेरा है, इन इन Plants को ना थोड़ा फंगस जल्दी लगता है, तो आप ध्यान रखेंगे इन सब चीज़ों का। तो मैंने यहाँ पे एक केले का छिलका लिया है, उसके बाद फिर मैंने दो मुट्ठी यहाँ पे लगभग वर्मी कंपोस्ट लिया है। गोबर की खाद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर वो कम से कम जैसे डेढ़ से दो साल पुरानी हो, क्योंकि नई गोबर की खाद नहीं देनी चाहिए, वो बर्न कर देती है plant को, उसमें बहुत ज़्यादा नाइट्रोजन पाया जाता है। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच बोन मिल लिया है और बोन मिल भी हमें बरसात में नहीं डालना है, इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि इस समय अगर आप डाल देंगे ना तो फिर ये पूरे बरसात के मौसम के लिए सफिशियंट हो जाएगा, फिर आपको बोन मिल डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बोन मिल में कैल्शियम होता है, फॉस्फोरस होता है, तो जड़ों को बहुत तेज़ी से डेवलप करेगा और कैल्शियम से plant हमारा स्ट्रांग बना रहेगा। तो बोन मिल दो से तीन महीने में एक बार एक चम्मच आप अपने हर plant में डाल दें। लेकिन हाँ, अगर जैसे छोटा plant है तो आप आधा चम्मच और बड़ा plant है तो एक चम्मच का इस्तेमाल करें। इसके बाद मैंने यहाँ पे लगभग दो ग्राम फंगिसाइड लिया है और उसको भी इन्हीं खाद के ऊपर डाल दिया है। फिर हम नीम की खली का इस्तेमाल करेंगे। देखिए नीम की खली में माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं, साथ ही साथ कीड़े मकोड़ों से भी प्रोटेक्ट करता है plant को, और इससे ना मिट्टी में जो पानी को होल्ड करने की क्षमता होती है वो भी काफ़ी अच्छी बनी रहती है। तो इसलिए नीम की खली बहुत ही अच्छी होती है, आप ज़रूर इसका इस्तेमाल अपने हर plant में किया करें। मतलब नीम की खली ऐसी खाद है, नीम की खली है, वर्मी कंपोस्ट है, जो आप आंख बंद करके किसी भी plant को दे सकते हैं, बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है कि उसको सूट करेगा नहीं करेगा, कहीं हमारे plant को कोई नुकसान तो नहीं पहुंचेगा। बहुत ही फायदेमंद और बहुत ही ऑर्गेनिक और बहुत ही सस्ती खाद होती है। अब इन सभी खादों को मिक्स करके और उसके बाद ऊपर से हमें वापस से मिट्टी से उसे कवर कर देना है। अब देखिए इस तरीके से जब हम कवर कर देते हैं ना, तो अब हमारी जो खाद है वो अच्छे से ढक गई है। अब देखिए देखने से लग ही नहीं रहा है कि plant में कोई हमने अलग से चीज़ डाली है, ऐसा लग रहा है सिर्फ मिट्टी ही ढकी हुई है। तो ये तरीका होता है rose के plant को खाद देने का, बेस्ट तरीका होता है और इससे जो खाद होती है वो जल्दी plant को मिलती है। इसके बाद मैंने एक लीटर पानी में दो ग्राम फंगिसाइड का घोल बना लिया है और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे अपने इस rose के plant में दे दिया है। तो 15 से 20 दिन में एक बार आप फंगिसाइड का घोल भी बना के अपनी मिट्टी में डाला करें plant की, और साथ ही साथ आप इसका स्प्रे भी कर दिया करें।
पंद्रह से बीस दिन में जैसे आपने मिट्टी में डाल दिया और साथ ही साथ आपने इसका स्प्रे भी कर दिया। और अब इसके बाद आगे का जो रिजल्ट होगा वो भी मैं आप लोगों के साथ जल्द ही शेयर करूंगी। तो कैसा लगा मेरा आज का ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और plant से रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में है तो आप कमेंट के थ्रू मुझसे बात कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।